Welcome और welcome back to LearnTalkies. आज हम Indian Constitution के Part 4 Directive Principle Of State Policy के बारे में डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने पार्ट 1, 2, 3 डिस्कस कर लिया है, उनके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगी। स्टार्ट करते हैं Part 4 Directive Principle Of State Policy के साथ। Indian Constitution के Article 36 टू 51 बात करता है DPSP की। इंडिया ने DPSP का आइडिया Ireland से लिया था। DPSP को इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन भी कहते हैं, मतलब ये इंस्ट्रक्शन देते हैं। बट ये इंस्ट्रक्शन दे किनको रहे हैं? तो ये हमारी स्टेट, हमारे गवर्नमेंट को इंस्ट्रक्शन देते हैं कि उन्हें क्या काम करने चाहिए। गवर्नमेंट ऑफ इंडियन एक्ट 1935 में DPSP को नाम दिया गया था इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन। अगर हम अपने प्रियम्बल को कंसाइज कर दे तो Indian Constitution के तीन गोल्स हैं, social, economic and political justice को अचीव करना, और इन तीनों गोल्स को अचीव करने की कंबाइंड जिम्मेवारी fundamental right and directive principle of state policy की है। Directive principle of state policy हमें सोशल एंड इकोनॉमिक राइट्स देते हैं, बट DPSP गारंटेड नहीं है, मतलब ये सिक्योरिटी नहीं देते कि जो पॉइंट DPSP में लिखे हैं वो राइट्स आपको हर बार मिलेंगे। कई बार ऐसा भी हो सकता है कि उस टाइम पे, उस जगह पे गवर्नमेंट के लिए पॉसिबल ना हो उस चीज़ को पूरा करना। अगर ऐसा होता है कभी तो आप सुप्रीम कोर्ट में नहीं जा सकते कंप्लेंट करने की, डायरेक्टिव प्रिंसिपल में तो ये लिखा है और गवर्नमेंट हमें नहीं दे रही है। नहीं, क्यों? क्योंकि ये नॉट जस्टिसिएबल है। जैसे फंडामेंटल राइट जस्टिसिएबल थे, अगर हमारे फंडामेंटल राइट्स वायलेट होंगे तो हम सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं सीधा, बट अगर हमारे डायरेक्टिव प्रिंसिपल में जो लिखा है वो गवर्नमेंट पूरा नहीं कर रही है तो हम उसके लिए कोर्ट नहीं जा सकते। ये कुछ इंस्ट्रक्शंस, ये कुछ प्रिंसिपल गवर्नमेंट को दिए हैं जो उन्हें करने चाहिए, बट उन्हें फोर्स नहीं किया गया, वो उनकी चॉइस है। एग्जाम्पल से समझते हैं हम, जैसे Article 43, हम आगे जाके सारे आर्टिकल्स देखेंगे तो Article 43 है, वहाँ पे वेजेस देने की बात की है कि आपको आपके काम के पैसे दिए जाएंगे। बट कई बार ऐसा भी हो सकता है कि उस टाइम पे गवर्नमेंट के पास आपको पे करने के लिए पैसे नहीं है, तो आप उसके लिए कोर्ट नहीं जा सकते, आप उन्हें पे करने के लिए फोर्स नहीं कर सकते। ऐसे ही Article 41 में बात की है राइट टू वर्क की, तो आपको किसी भी रीज़न की वजह से जॉब नहीं मिल रही है तो आप गवर्नमेंट को ये नहीं बोल सकते कि डायरेक्टिव प्रिंसिपल में तो लिखा हुआ है कि आपको जॉब दी जाएगी, आपका राइट है, आपको जॉब मिलेगी, बट मुझे तो जॉब मिल नहीं रही है और आप जॉब दे ही नहीं रहे हो, तो इसलिए मैं कोर्ट जाके कंप्लेंट कर रहा हूँ, तो नहीं। बट यहाँ पे सिंपल क्या है, कुछ इंस्ट्रक्शंस हमारे Part 4 में लिखी गई हैं जिसे हम फोर्स नहीं कर सकते। Article 36 डेफिनेशन देता है स्टेट की, भी स्टेट क्या है। इसकी डेफिनेशन फंडामेंटल राइट के Article 12 में भी दी गई है। दोनों का मतलब सेम है, दोनों सेम डेफिनेशन की बात कर रहे हैं, डेफिनेशन ऑफ स्टेट। उसके बाद Article 37 DPSP के नेचर की बात करता है कि DPSP Non-Justiciable है। Article 38 बात करता है DPSP के ऑब्जेक्टिव की कि DPSP का एम है स्टेट की वेलफेयर, कि वहाँ पे इक्वालिटी होनी चाहिए, सोशल पॉलिटिकल सारे राइट सबको इक्वल मिलने चाहिए। तो 38 aim at welfare of state की बात करता है। आता है Article 39। Article 39 के अंदर बहुत सारे प्रिंसिपल हैं जो स्टेट को यानी गवर्नमेंट को फॉलो करने चाहिए। जैसे आप कहीं काम कर रहे हो तो आपको इतनी सैलरी तो मिले कि आप अपनी ज़िंदगी सही से चला पाए, इक्वल वर्क के लिए इक्वल पे मिलने चाहिए, सारी इकॉनमी एक ही पर्सन के हाथ में नहीं देनी चाहिए। ऐसे कुछ प्रिंसिपल्स हैं जिसकी बात Article 39 करता है। फिर आता है Article 39 A, free legal aid की जो बात करता है कि आपको सिविल लॉ के लिए भी वकील मिलेगा। जैसे हमारे फंडामेंटल राइट में क्रिमिनल लॉज के लिए वकील देने की बात की गई थी, वैसे ही 39 ए में सिविल लॉज के लिए वकील देने की बात की और सबको इक्वल जस्टिस मिलेगा, ये भी ऐड हुआ है। और 39 ए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड हुआ है विद फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 के तहत। Article 40 बात करता है विलेज पंचायत को ऑर्गेनाइज करने की, organisation of village panchayat. Village panchayat से किस तरीके से काम करवाना है, कैसे काम करवाना है, कैसे ऑर्गेनाइज करना है, ये Article 40 बात करता है। फिर आता है Article 41। Article 41 बात करता है कि हमारे पास काम करने का अधिकार है, पढ़ने का अधिकार है, पब्लिक असिस्टेंस का अधिकार है। अगर हमारे पास काम नहीं है तो ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है हमें काम देना। और ऐसी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी को देखते हुए गवर्नमेंट कुछ स्कीम्स भी लेके आई थी, जैसे मनरेगा सुना होगा। अगर हम बात करें एजुकेशन की तो हमारे Article 21 ए फंडामेंटल राइट में हमें फ्री एजुकेशन देने की बात की गई है। Article 42 जो कहता है हमें काम करने के साथ साथ अच्छी कंडीशंस में भी काम करवाना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। मतलब ऐसी कोई कंडीशन नहीं होनी चाहिए जो उनके लाइफ के लिए बहुत डेंजरस हो, और ऐसा कोई भी काम ना करवाना जो उनके लिए गलत हो, जैसे, अ, ड्रग्स की सप्लाई करना, ऐसा कोई काम नहीं करवाना। अगर हम कंडीशंस की बात करें तो फैक्ट्री में काम करवा रहे हो तो वहाँ की कंडीशन सेफली होनी चाहिए जो उन्हें हार्म ना करे। तो इसकी बात Article 42 करता है। उसके अलावा Article 42 बात करता है about maternity leave, maternity relief के बारे में बात करते हैं। मतलब प्रेग्नेंट होने के बाद भी आपको लीव भी दी जाएगी और उसके साथ आपको सैलरी भी दी जाएगी। इस Article 43 जो बात करता है कि हमारे स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग हमें पे मिलनी चाहिए। एग्जाम्पल, अगर हम बॉम्बे में काम कर रहे हैं तो हमें बॉम्बे के लिविंग स्टैंडर्ड जो है, उनका जो कल्चर है, उनके अकॉर्डिंग काम मिलना चाहिए, उनके अकॉर्डिंग हमें पे मिलनी चाहिए। अगर हम किसी छोटे शहर में या किसी गांव में काम कर रहे हैं तो वहाँ के स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग हमें वेज मिलनी चाहिए। तो लिविंग वेज फॉर वर्कर्स, उसके बात करते हैं कि जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ हैं उनको प्रमोट करने की।
नेक्स्ट आर्टिकल 43 ए बात करता है वर्कर्स को पार्टिसिपेट करने की इंडस्ट्रीज के मैनेजमेंट में। ये ऐड हुआ था अमेंडमेंट 42 1976 से। उसके बाद आर्टिकल 43 बी बात करता है कोऑपरेटिव सोसाइटी की प्रमोशन की। ये ऐड हुआ था विद 97th अमेंडमेंट 2011 से। आर्टिकल 44 बात करता है यूनिफॉर्म सिविल कोड की। हाल ही में आपने उत्तराखंड में देखा होगा कि बहुत ज़्यादा यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेके कुछ चल रहा था, तो वो क्या है यूनिफॉर्म सिविल कोड? चाहे कोई हिंदू है, सिख है, मुस्लिम है, किसी भी जाति का कोई भी पर्सन यहाँ पे रह रहा है, उनका शादी करने का तरीका या उनका तलाक लेने का तरीका सेम होगा। इंडिपेंडेंस से लेके सेवन फेब तक किसी भी स्टेट में इम्प्लीमेंट नहीं हुआ था, बट सेवन फेब 2024 को उत्तराखंड पहला ऐसा स्टेट बना जिसने यूनिफॉर्म सिविल कोड इम्प्लीमेंट किया अपने स्टेट में। आर्टिकल 45 बात करता है 6 से 14 वर्ष के बच्चों की फ्री एजुकेशन देने की और बच्चों की केयर करने की। ये ऐड हुआ था विद 86 अमेंडमेंट 2002 से। आर्टिकल 86 अमेंडमेंट 2003 तीन चीज़ें अमेंड करता है। पहला, आर्टिकल 21 ए ऐड किया गया फंडामेंटल राइट में। दूसरा, इलेवेंथ फंडामेंटल ड्यूटी ऐड हुई थी विद 86 अमेंडमेंट 2002 से। उसके अलावा 45 आर्टिकल जो अभी हमने पढ़ा है फ्री एजुकेशन का, उसमें भी चेंजेस किए थे। पहले जो फ्री एजुकेशन की एज थी वो थी ज़ीरो टू सिक्स ईयर, फिर उसको चेंज करके सिक्सटीन टू फोर्टीन ईयर्स के बच्चों को फ्री एजुकेशन देने की बात की गई थी। नेक्स्ट आता है आर्टिकल 46 जो बात करता है वीकर सेक्शंस की, जैसे एस सी, एस टीज, किस चीज़ के बारे में कि इनको एजुकेशन मिलनी चाहिए, उनके इकोनॉमिक इंटरेस्ट को देखना चाहिए और उसके अलावा उनकी केयर करने की बात करता है। तो आर्टिकल 46 है वीकर सेक्शंस की बात करता है। फिर आता है आर्टिकल 47 जो बात करता है standard of living, improve public health and raise level of nutrition. मतलब कोई भी ऐसी चीज़ नहीं बेच सकते जो सेहत के लिए हानिकारक हो। कुछ ऐसे ड्रग्स जो बॉडी में बहुत इफेक्ट कर रहे हैं, कोई ऐसी मेडिसिन जो आपकी बॉडी को बहुत हार्मफुल हो सकती है, ऐसी चीज़ें ना बेचने की बात करता है आर्टिकल 47। न्यूट्रिशन रेज करने की बात करता है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग की बात करता है कि वो अच्छी होनी चाहिए, पब्लिक हेल्थ बहुत अच्छी होनी चाहिए, कोई भी ऐसी चीज़ आप सेल नहीं कर सकते जो उनके स्टैंडर्ड को, उनकी लिविंग कंडीशन को, उनकी बॉडी को इफेक्ट करे। Next article 48 organisation of agriculture and animal husbandry की। साइंटिफिक मेथड से ऑर्गेनाइज करना चाहिए एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री को। उसके बाद 48 ए आर्टिकल बात करता है इन्वायरमेंट, फॉरेस्ट, वाइल्ड लाइफ को सेव करने की। ये ऐड किया गया था विद फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976। नेक्स्ट आर्टिकल 49 जो मॉन्यूमेंट्स प्रोटेक्ट करने की बात करते हैं जो नेशनल इंपॉर्टेंस के हैं। फिर आता है आर्टिकल 50 जो जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव को सेपरेट करने की बात करता है, मतलब जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव एक दूसरे के काम में इंटरफेयर नहीं करेंगे।
और Article 50 को एक बेसिक स्ट्रक्चर भी बोला गया, मतलब इन्हें कोई छेड़ नहीं सकता, ना तो इस चीज़ को कोई अमेंड कर सकता है, ना इसमें कोई चेंजेस कर सकता है। जुडिशियल और एग्जीक्यूटिव सेपरेट ही रहेंगे, ये अपना अपना काम ही करेंगे, ये Article 50 कहता है। फिर Article 51 है जो बात करता है पीस एंड सिक्योरिटी को प्रमोट करने की। उसके बाद आता है directive principle of state policy, तीन तरह की हैं, सोशल, गांधीयन, लिबरल। मतलब कुछ ऐसे आर्टिकल्स हैं जो सोशलिस्ट को फॉलो करते हैं, जो सोशलिस्ट के प्रिंसिपल्स हैं, कुछ ऐसे आर्टिकल्स हैं जो गांधीयन के प्रिंसिपल्स हैं, कुछ ऐसे हैं जो लिबरल के प्रिंसिपल हैं। अब सोशलिस्ट के अंदर आर्टिकल्स आते हैं 38, 42, 39, 39A, 41, 43, 43A, 47, ये सारे सोशलिस्ट के प्रिंसिपल्स की बात करते हैं। फिर गांधीयन के आर्टिकल्स आते हैं Article 40, 43, 43B, 46, 47, 48, जो गांधीयन के प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हैं। उसके बाद लिबरल्स के आर्टिकल आते हैं Article 44, 45, 48, 48A, 49, 50, 51, जो लिबरल के प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हैं। आई होप आपको समझ आ गया होगा। तो ये थी आज की क्लास जिसमें हमने Part 4 भी कंप्लीट कर लिया, directive principle of state policy, और कितनी तरह के डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स थे वो भी देख लिए। सो, आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है do let me know in the comment box. Tuesday मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ। Thanks for watching. अगर आपको वीडियो पसंद आई है do like, share and subscribe to the channel.